हांज गेटवे टो इंग्लिश चैनल तेक वर फे तोहड़ा निका स्वागत किता जन्दा है इस वीडियो दे विच आपा चेंज दा वोईस जो टॉपिक है वो लेके आया तोहड़े लई अठ्वी कलास दा सलेवस है अंग्रेजी दा सेकंड टेरम दा उस दे विच टॉपिक आपांड़ लें लें सेकंड टार लातिश भरर्क बूक बैटो बहुत इंपोर्ट हां सो इस वीडियो दे विच में जो श्री लर्डख़क लेरा शीलर फेल इस वीडियो दे विच मैं तो हनु ज्यादा रूल्स बारे डिसकस्न नहीं कर पामाँगा चैनल ते जाओ तुसी प्लेइलिस्ट खोलो प्लेइलिस्ट दे विच जदो तुसी उपन करोंगो प्लेइलिस्ट ना एक प्लेइलिस्ट है चैन्ज दा वोइस दिन आती उस दे पॉइंट वू बॉट रोसरे हैं धाया दसरेखेक चैनल फेस्ट हाओ-स धागल शरके हो गया, it's the active passive, the next sentence है, I have never told a lie, मैं कदे चूठ नहीं बोल लिया है, a lie has never been told by me, मेरे दवारा कदे भी चूठ मेरे दवारा नहीं बोल लिया गया है, ठीक है, चूठ मेरे दवारा कदे भी नहीं बोल लिया गया है, so a second sentence हो गया, third sentence है, I am writing ले चाओ, ठीक है, इते मैं थोड़ी होई है, तब passive दे विच जब बीन जुरूर लग देगा, उते त्यान रखे होई, ठीक है, then next देखो, I am writing letter, मैं पत्तर लिख रहे है, हाँ, ing form आगी वर्ब दी, ठीक है, जदो ing form आगी त्यान रखना उस दे passive दे बीन जूरूर लग देगा, ठीक है, so इधा passive बन गा, a letter by me, ठीक है, passive किसे भी sentence दब जदो पर बढ़ूंदे, किसे भी tense दब आग होई, passive दे विच हमेशा वर्ब धी third form यूज होंदी है, ठीक है, नोट कर लो, learn करो, I have sold my car, मैं अपनी car वेच दती है, my car यह object है, यह subject दी था, ते इद्दर लेयो, ठीक है, है, है जह नाल बीन लग ठीक है, नेक्स्ट देखो, did the boys fly kites की बच्चा ने पतंग उड़ाई, ठीक है, यह past indefinite tense है, इस दे विच विच वोज वर थे third form लगनी है, ठीक है, so were, क्योंकि the kites pluralize करके were लग गया, शुरू चे लग गया, were, क्योंकि sentence interrogative है, were the kites flown by the boys, ठीक है, अद दा बोई इदर सी ल चला गया, इते बाई तों बाद, ठीक है, वर्ब दी है, first form सी, इस दी third form इते अपने कर देती है, ठीक है, next देखो, I kill a snake, a snake, objectives, इनुस अब्जेक्त लिए ओ, ठीक है, singular है, easy लग गया, क्योंकि प्रेजर इस लाग गया, ठीक है, प्रेजर इस लाग गया, यह ठीक है, प्र नेक्स देखो एह इंपेर्टिव सेंटेंस हुदी समस्टिव शुरू ऑपजेक्त है वसोन दूझे नमबर दूझे नमर तरी यह तो बाद भी अपने कोडों लिखना हा पाने ठीक है पी लिखना आप देखोड़ो ते उस तों बाद जो वर्ब दी फरस्ट फॉम एथे ठीक है ऐसी थारड फॉम लिखनी है लास्ट पे ठीक है यनिके लैट प्लस अजो अब्जेक्ट सी एथे प्लस बी प्लस थारड फॉम ठीक है let the door be shut, एक ता ए तरीक्पा है, दूसरा तरीक्पा देखो, should be नाल, should be अथे third form नाल किमें बना सकते हैं, जो object है, दा डोर उसनों पहले नमबर दे लियाओ, कोई भी object है, किसे कोई इसनों इसनों पहले नमबर दे लियाओ, ठीक है, उसनों पहले नमबर दे लिया किया आना, उस्तों बाद शुड्ड भी आप देखोड़ों तुसी लगा देना है शुड्ड भी ठीक है ते जो वर्ब दी फरस्ट फर्म आई है उस ते थर्ड फर्म लिख दो दुझ्जा यह तरीका हुगया दा डोर शुड्ड भी शट तीज्जा तरीका यू आरो तुसी देख लो रिक्वेस्टेड लिख दांगे शुरू ची यू आर आप देखोड़ों लिखना आप पाने यू आर लिखन तों बाद और्ड रिक्वेस्टेड जा अडवाइज्ड तिन्ना वर्ड्स ते विच्चों को यह वर्ड यूज होगा यह देखके संटैंस विच के डिगल लिख तों बाद टू आप देखोड़ों लिखना है फिर वर्डी फरस्ट फॉर्म रखनी है त्यांद रखना यह करे इस त्रीक्वेस्टेड नाल बनाओंगे तुसी ताफिर तू तों बाद फरस्ट फॉर्म ही लिखनी है ठीक है तो यह जो संटैंस एजिटीज लिख देना है यहां फिर यहां संट फिर फिर फैस फ़र्मल फॉर्म रखनी है यहां फिर यह धिर अंड़ और वर्डी फिर फॉर्म पहलागे तो यह तुसी है यह वेजो संटैंस तूरू अल यह समय क्यों है यह संट्विट फॉर्म हाड़ा फ़ोर्मॉल अंटी सिर 오른 झाल दो प्लीस ठीक है यूर रिक्वेस्टेड टू इन्फॉर्म दा प्लीस ओ भी त्रिक्के है किसी जो तुह नूँ एजी लगे उस दे अकॉर्डिंग तुसी कर ले ठीक है वर्क हार्ड यूर अडवाइज टू वर्क हार्ड एमें यूर अडवाइज नल बना दिता ठीक है एससे नल बनाये हो तुसी क्योंकि इस देविच अब्जेक्ट नहीं दितता हो या ठीक है जेकर अब्जेक्ट हुंदा था शुड भी ते लेट बी वाले फॉर्मुला नल भी अपना सकते सी पर एत्यान रिख्यों जेकर अब्जेक्ट ना हो वे इस तरहां दे संटेंस वीच था नोट लगा दिता है डू नूँ अपन ड्रॉप कर देंगे डू नहीं लिखना है थे फिर ठीक है बी फ्लक्त थी थाड़ फॉर्म प्लक्ट अग्गे चलो नेवर वेस्ट टाइम यू और डवाइज नेवर टू वेस्ट टाइम ठीक है टाइम शुड नेवर भी ना करो ठीक है नोबड़ी शुड भी हेटिड किसे नो भी नफरत नहीं किती जानी चाहिए दी है यह पैसिव हो गया जेस्ता ठीक है जो नाल लगे वरड में विल है जा शेल है उनने वीचो को एक वरड़ आएगा है ज्ञ वर यह करते हैड आता है है्ड कले हनुपाई यह हूं और है पो हैर्द ही रह जानना है तो इसे देखो अबजेक्ट की है दा ट्रेन इद्टर लिख लिया अपने ठीक है विल हैव फिल हेव बीन थीक है को धी थर्ड हेवसं कॉट ही थर्ड फ़र्म और डिये बाइव लग़े हैं फार इक ही दा इद्धर जाकी हो जगा बिटा है हम लोग्त से लेसे दिवो कि आपने नेगतिव एटा नेगतिव रहो ठीक है पॉस्टिव एटा पॉस्टिव एटा इंट्रोगेटीव रहेगा है है एड नॉट भी नपने अपने को लों इंसर्ट करना है लिखना स्थे वीच्छों स्पोकन है घया थार्ड़ फॉम ाइल बाई फिर उसतों बाद सी एच इदर जाके हो जन्दे विटा हर ठीक है नेक्स देखो have you seen the circus ठीक है दसरकस इस देविच अब्जेक्ट है इसनों अथे अपना subject दे तोड़ते रख लिया ठीक है उन देखो have आया होया है have देविच एक helping वर्व इथे लगनी है has have interchange हो सकते है क्योंकि प्रजेंट प्रफेक्ट थे या helping verbs ने दोनों ठीक है इसे इतना we have made a new record असीक नवा रिकार्ड बनाया है a we have third form लगी होई है has been have been third form पैसी विच बन जेगी होई a new record object अब्जेक्ट लिख लो इतने subject बन गया इस singular है इस करके has been made third form है गी हो एमें लिख लो by लिख दो we जड़ा वी देदर जाके us हो जन्द है ठीक है नोट कर लो याद रख्योंग ला has she read the newspapers की उस अखवार पढ़ चुकी है ठीक है की उसने अखवार पढ़ ले हन सो ए प्लूरल है word the newspapers ठीक है the newspapers ठीक है has third form आई होई है इस दा मतलब has been third form लग सकती है यह have been third form होगी passage क्योंकि यह pluralize करके has नहीं लग सकता है have लगे गए थे ठीक है been इदर आजेगा ठीक है क्योंकि interrogative sentence है जो इंट्रोगेटिव sentence बनाना होंदा आपने अपने अपना subject तो पहला helping गरवद पहला इदर लिखना होंदा है helping गरवद दुझ्या पारट भी हो इस साइड लिखना होंदा है ठीक है इस साइड आपने दुझ्या पारट इदर लिखता clear सो उस्तों बाद third form है फिर बाए ते शी दा वेटा इदर नू जो आपने लेखने हैं बाए तो मद हार हो जानदा है question mark है ठीक है has been one आ गया has क्यों लग गया क्योंकि दा बैट वर्ड जिड़ा है सब्जेक्ट है सिंग्लर हो गया फिर थर्ड फॉर्म तो बाद बाए लिखना है आई दा इदर आके की बन गया me दे वर हेल्पिंग दा पूर ओ ग्रीबादी मदद कर रहे हैं ठीक है दा पूर जो आपना अगले पासे लिखा गए वर्ड इदर आगए दा पूर शीक है जेकर इसनों तुसी सिंग्लर मन दे हो ताम वोज भी लिख सकते हो रहे क्योंकि पूर दा सिंग्लर प्लूरल सेम है ठीक है इसनों प्लूरल मनने है तो इस करके वर्ड बींग मैं तो नहीं दस्यासी भी जेकर आई एंजी फॉम आई होई है ताम पैसिव दे विख बींग हेल्टिंग वर्ड जुरूर एड़ करनी है ठीक है ते वोज वर्ड ही रखना है यह देख रहे हैं सब्जेक्ट की य सब्जेक्ट है ना जेकर इस स्विंगलर रहे ताम वोज यह कर प्लूरल ता वर्ड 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 इंटर्चेंजबल हों देने इन बदल सकते हैं आपस देवीचे चैंट आप अप्टिव नहीं आउने ता सब्जेक्ट चेंज हो जान्दा है इस ता नंबर चेंज होन्द और वर यह लोगए करना होंदा है तुसी साधियां किताब मां चोरी कर रहे थीक है पहले ही दसके हटें भी जेकर आई एंजी फोर्म आई होई है था पैसिव देविच बीइंग जुरूर लगएगा जे वोजवर आता है वोजवर देविचे कोई एक काईगा है यह इज़्जय मार आता है इज़्जय मार देविच वा हुए थे ठीक है क्लियर अवर बुक्स अब्जेक्ट से इद्धर आ गया यह प्लूरल है इसकरके वर बीइंग स्टील दी थर्ड़ फोर्म स्टोलन बाए यूदा इद्धर जाके यूदा इद्धर जाके यूदा रहना है यह हो गया वोज मीरा सिंगिंगे संग की मीरा गीत गा रही सी यह वी दिखो आ एंजी फोर्म है helping वर वोज है इसना मतलब वोज वर बीइंग थे थर्ड़ फोर्म लगने थे ठीक है वोज क्योंकि असोंग है अब्जेक्ट इद्धर ले ले लिए असोंग सिंग्लराइज करके वोज इद्धर ले पासे बीइंग फिर सिंग थी थर्ड़ फोर्म संग बाए मीरा इद्धर आगा जाए अब दे चलो दे वर प्रिपेरिंग देर लेसन ओ अपना पाठ त्यार कर रहे है थीक है देर लेसन इस देविच अब्जेक्ट है इन्व इद्धर कर लो ठीक है वोज वर लगना है इस दे कोर्डिंग अधर इस करके वर लगया है इस देर लेसन उन्हादा पाठ पाठ इक को यह सिंगल इस करके वर नहीं लिखा है अपने मोज लेखता ठीक है Camry अगी आगी तो हृज वर देंग लिखना आपकाने उस तो भाद यती थाड़ फॉम लिखनी है जो फिर बाई दे लाश्ट जाके बन जानदा है देम सो एसी तो हड़े 22 संटेंस इसी जिए वर्क बुक देविच देते होएं इमें तो हनुं कवर कर देते ने सारे उस पास्ट टेंस जानदा है धीक है तुषिए पास्ट कंटिन्यूस वाले वीडियो त्यान नाल देखके लें चेंज होब थे वानुसारा कुछ बिल्कूल कल्या कलीर होगा थीक है थे सारे पास्ट कंटिन्यूस देशन टेंस जेंस जगे उसतों बाद जे कर अपने है थे एंगा पास्ट प्रफेक्ट थीया थे पास्ट प्रफेक्ट सहीं है फूरे अगया इसेगे इंपलन नेए सत सत तक सत रहेके सी इंप्एरटिबma इनंट वा रहेके 25 इंद बर्टंप चेल्व हें कर अगत तर देख लो कि पास्त इंडेफिनेट भी है Except थिम्पारफ पास्ट इफिनेट और और फिर प्रफेक्टोर उन्लेक्टी वागे कुल मिला कर चार-पंज जड़े हैं ताइप से कवर हो इने बौत यह नहीं है किया सो जो जो इसने वीच जड़े जड़े भी टैंस दे वाक आये ने सिर्फ उन्ना टैंस दी तुसी चेंज दा वोईस प्लेइलिस्ट खोल के उन्ना टैंस दी वीडियो चंगी तरह देख लो यह तो हनों कंसेप्ट होर भी कलियर हो जाऊँगा ठीक है बेटा जो इस तरह तुस